नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदू के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज दिनांक 12 जुलाई 2023 है। आज कुल हम तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक हमारा ग्रीन वॉशिंग से रिलेटेड है। सेकंड टॉपिक हमारा criminalisation of the politics. Third topic demographic transition and the change in the women life. Okay, पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ग्रीन वॉशिंग। ओके, आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि आप ग्रीन वॉशिंग से क्या समझते हो? बेसिकली ग्रीन वॉशिंग एक टाइप ऑफ प्रैक्टिस है जिसमें कोई फर्म या कोई गवर्नमेंट एंटाइटी वो अपनी एक्टिविटीज़ को इस टाइप में मार्क करती है कि सारी एक्टिविटीज़ उसकी क्लाइमेट फ्रेंडली नज़र आती हैं और वो दिखती हैं कि वो एमिशन को रिडक्शन कर रही हैं, लेकिन एक्चुअल में वो मिसलीडिंग होती, वेग होती हैं। इससे जो एंटाइटी उसकी इमेज तो अच्छी हो जाती है, लेकिन उसको क्लाइमेट से फाइट करने के लिए कोई ऐसा काम नहीं कर रही। जैसे काफ़ी एम एन सीज़ हैं, जैसे कोका कोला के ऊपर या वर्ल्ड की एम एन सीज़ के ऊपर काफ़ी बार एलिगेशन लगते हैं और उनके ऊपर एक्यूजेशन लगाए जाते हैं कि वो ग्रीन वॉशिंग की प्रैक्टिस करते हैं। मेनली डेवलप्ड कंट्री के ऊपर भी काफ़ी बार कि उनके जो प्रोजेक्ट हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ में वो ग्रीन वॉशिंग की तरफ हैं। तो आज के जो आर्टिकल उसमें बेसिकली जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 उसमें गवर्नमेंट ने कुछ अमेंडमेंट किया था रिसेंट में, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि 1980 का जो एक्ट था वो बेसिकली इनसफिशिएंट था, मतलब वो जो प्राइवेट एग्रो फॉरेस्ट्री होगी, ट्री प्लांटेशन होगी, उनको इंसेंटिवाइज नहीं कर रहा था, वो कुछ ना कुछ उसमें रेस्ट्रिक्शन थे। और 2019 से 21 तक इंडिया ने 1540 स्क्वायर किलोमीटर का फॉरेस्ट कवर ऐड किया, जिसमें से 1500 स्क्वायर किलोमीटर जो कि आउटसाइड रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया में था। बेसिकली रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया वो होता है जो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में होता है, आउटसाइड रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया जो कि गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में नहीं था, कहीं भी ट्री के पैचेज होते हैं उनको काउंट उस टाइम पे नहीं किया जाता। लेकिन अभी जो नया अमेंडमेंट लाया है जो फॉरेस्ट एक्ट 2023 वाला, वो क्लियरली डिफाइन कर रहा है कि 1996 जो जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का उसको लिमिट करना और किसको फॉरेस्ट में काउंट किया जाएगा उसको क्लियरली डिफाइन कर रहा है। जो ट्री कवर था बेसिकली ओकार्ट्स में, प्लांटेशन में, विलेज के आसपास के पेड़, जिससे हमारा इंडिया का जो टोटल 24% फॉरेस्ट एरिया है आज के दिन, जिसमें फॉरेस्ट और ट्री कवर दोनों शामिल हैं। और इंडिया बेसिकली इसका टारगेट है 33% 2030 तक। और एक हमारा क्लाइमेट के प्रति कमिटमेंट है कि कार्बन सिंक 2.5 से 3 बिलियन टन्स बढ़ाना है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का सिक्वेस्ट्रेशन ज़्यादा होगा और कार्बन सिंक का कवर बढ़ाया जाएगा। जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023 है, बेसिकली इसके ऊपर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने काफ़ी ज़्यादा डेलिब्रेशन किया था, बट इसमें बेसिकली ट्राई किया कि जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है और फॉरेस्ट का कंजर्वेशन है, इन दोनों में बैलेंस करने की ज़रूरत है कि इंडस्ट्रीज़ भी डेवलप होती रहें और साथ साथ में कंजर्वेशन ऑफ द फॉरेस्ट भी बढ़ता रहे। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 जो था बेसिकली वो स्टेट को एम्पावर करता था कि स्टेट रेगुलेट करते थे और जो भी इंडस्ट्रीज़ एक्सप्लोइट करती हैं या फॉरेस्ट को यूज करते हैं किसी पर्पज़ के लिए, उसके ऊपर फाइन लगाना और कॉस्ट वापस लेना और एफॉरेस्टेशन को बढ़ावा देना।
सुप्रीम कोर्ट का जो टी एन गोदावर्मन केस जो था 1996 में, उसने इस स्कोप को और वाइडन किया और फॉरेस्ट की क्लासिफिकेशन को भी बढ़ाया। बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट में ये बताया कि जो कहीं भी अगर ट्रीज हैं उनको भी काउंट किया जाए फॉरेस्ट की डेफिनेशन में। अब देखा जाए तो इंडिया का फॉरेस्ट कवर अभी बहुत ही कम बढ़ा है, क्योंकि जो एक रिपोर्ट आती है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की, उसके हिसाब से बहुत ही मिनिस्क्यूल बढ़ा हुआ है हमारे फॉरेस्ट में और उसको ज़्यादा बढ़ना चाहिए था। अभी जो अमेंडमेंट किया है इसका काफ़ी क्रिटिसिज्म किया जा रहा है कुछ चीज़ों के कारण, क्योंकि इसने कुछ एग्जाम्पशन दिए, जैसे 100 किलोमीटर का एरिया जो हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर के पास हो, चाहे line of control, line of actual control, जिसमें अगर कोई स्ट्रेटजिक और सिक्योरिटी पर्पज़, कोई हाईवेज है, हाइडल प्रोजेक्ट है या और कोई ऐसा स्ट्रेटजिक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाह रही गवर्नमेंट, तो उसको एनवायरनमेंट की क्लियरेंस की ज़रूरत नहीं है। और इसने बेसिकली ये किया कि जो स्टेट्स के पास जो पहले पावर थी कि स्टेट पहले क्लासीफाइड करते थे, उसको क्लासीफाई करने की पावर भी हटा दी है। यहीं पे प्राइमरी कंसर्न है। बट इसमें देखा जाए तो ये कोई रीजनरेटिंग द नेचुरल फॉरेस्ट में नहीं कर रहा, बट इसका मेन फोकस हो गया कि एफॉरेस्टेशन को इंसेंटिवाइज किया जाए प्राइवेट प्लेस के थ्रू और कॉमर्शियल एंड्स को ज़्यादा मिला जाता है। अब इसी में राइटर ये कहना चाहता है कि प्राइवेट फॉरेस्ट को ग्रो करना थ्योरी में अच्छा लग रहा है, लेकिन उससे ये एक्सपेक्ट करना कि ये परमानेंट कार्बन स्टॉक के लिए बहुत अच्छा एक सोच है, तो इसमें थोड़ा सा उसको डाउट है कि कार्बन क्रेडिट पे ज़्यादा फोकस होगा रेदर देन कार्बन स्टॉक को बढ़ाने में। तो ये हमारा आर्टिकल था। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। Next article basically criminalisation of politics के ऊपर है कि जो सिटीजन एक्शन होंगे वो कैसे हैं कि पॉलिटिक्स को क्लीन करें और पॉलिटिक्स बिल्कुल अच्छी हो जाए। बेसिकली अगर कॉम्प्रिहेंसिव लुक देखा जाए तो जो 4000 के आसपास sitting member of legislative assembly M L As हैं हमारे देश में, उसमें से काफ़ी के ऊपर क्रिमिनल चार्जेज हैं। तो ये कौन सी स्टेट ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में बताता है? इंडिया एक तरफ तो एस्पायर कर रहा है कि बहुत ही रेस्पेक्टेड इकोनॉमिक और कल्चरल पावर है जो कि है भी इंडिया, बट दूसरी तरफ अगर पॉलिटिक्स को देखा जाए, अगर इतना क्रिमिनल केसेस होंगे तो हम क्या उम्मीद कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के एक judgement Lily Thomas, Lily Thomas case में सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेटरी किया था कि जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं अगर वो किसी को टिकट दे रहे हैं तो उनको अपने एफिडेविट में भरना पड़ेगा कि उनके ऊपर क्या-क्या क्रिमिनल केसेस हैं और उसको क्यों टिकट दिया गया। अब इसमें टोटल देखो तो 4001 सिटिंग एम एल एज में से 1777, ऑलमोस्ट 2000 के आसपास, और 44% के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं। और करंट लोकसभा जो सेवेंटीज लोकसभा है उसमें 43% एम पीज़ के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, आप देख रहे हो। और 2004 में ये परसेंटेज 22% थी, मतलब ये डबल हो गई ऑलमोस्ट। तो ये काफ़ी कॉज ऑफ कंसर्न है। काफ़ी लोग फील करते हैं कि ये सिर्फ एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस है रेदर देन की एक्चुअल, लेकिन डाटा ये कह रहा है कि अगर ये डाटा फॉर एग्जांपल फ्रिविलेस है, लेकिन जो एफआईआर हुई है इनके ऊपर, तो एफआईआर रजिस्टर हमेशा एक ड्यू प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बाद हुई है, उसके ऊपर चार्जशीट हुई थी, प्रॉपर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हियरिंग हुई है, उसके बाद में ये कोर्ट में इस केस को दाखिल किया गया। लेकिन अगर माने कि ये सारे केस राइवल पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा किया गया, लेकिन अभी जो फैक्ट ये बता रहे हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो लॉ एंड ऑर्डर को अपने हिसाब से चेंज करती हैं। और अगर और ध्यान से देखें, मतलब if you dig deeper and look a serious criminal cases, तो जो कन्विक्शन है कम से कम पाँच साल से ज़्यादा होगी और उसमें 28 परसेंट ऑफ दी एमएलए हैं जिनको पाँच साल ज़्यादा सज़ा हो सकती है। ये सभी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, ये नहीं कि किसी पार्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी कुछ एग्जाम्पल दिए हैं इसमें कि डीएमके, तृणमूल कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, सीपीआई, इनके एमएलए काफ़ी लोअर नंबर्स में है। बेसिकली इनके एमएलए इतने ज़्यादा नहीं है कंपैरिजन ऑफ द जो अपना बीजेपी और कांग्रेस पार्टी के, बट फिर भी इसमें ऑफेंसेस की परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। देख रहे हो 42 परसेंट से 76 परसेंट क्रिमिनल केसेज हैं और 32 से 43 सीरियस क्रिमिनल केसेज हैं। और क्रिमिनल रिकॉर्ड का अगर बात की जाए तो नॉर्मली ये ट्रेंड है पॉलिटिक्स में और स्पेशली इन इंडिया में कि जो जिसका क्रिमिनल रिकॉर्ड है उसके विनिंग के चांसेस 15 परसेंट है और क्लीन रिकॉर्ड के सिर्फ चार परसेंट है। ये ADR association of the democratic reforms and Lokniti की रिपोर्ट के हिसाब से बताया कि जिसके क्रिमिनल चार्जेस हैं उसके जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं इन कंपेरिजन ऑफ दी जिसके क्लीन रिकॉर्ड है। इससे बेसिकली ये है कि जो लोग क्रिमिनल रिकॉर्ड हैं उनके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं कि वो इलेक्शन में जीतेंगे और जो नॉन क्रिमिनल हैं उनको असेंबली में सीट्स कम मिलेंगी। अब जेंडर रिप्रेजेंटेशन की बात करें, मतलब वीमेन का रिप्रेजेंटेशन तो बहुत ही कम है, नौ परसेंट इलेक्टेड एम एल एज हैं और जितने भी एम एल ए हैं वो ग्रेजुएट हैं और उससे भी ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं। और एम एल एज की अगर एसेट की बात की जाए तो तेरह करोड़ है और जो क्रिमिनल केसेज हैं उनकी सोलह करोड़ है। देख रहे हो यहाँ पे भी जो क्लीन एम एल ए हैं उनकी एसेट कम है इन कंपेरिजन ऑफ द जिनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेज हैं, क्योंकि विनिंग है जो विनेबिलिटी फैक्टर वो डिपेंड करता है कि कैंडिडेट के पास में कितनी वेल्थ है और 30 परसेंट उसमें जिसके पास वेल्थ पाँच करोड़ से भी ज़्यादा है वो इलेक्टेड होते हैं। जैसे कि कुछ दिनों से आप देख रहे हो कि फ्री बीज का एक कंसेप्ट चल रहा है कि इलेक्शन के ऊपर इतना ज़्यादा खर्चा होता है, जैसे फ्री कपड़े बांटना, मोबाइल्स, कुकिंग इक्विपमेंट, बाइक्स, लिकर, ये चीज़ें होती हैं जो वोटर्स को इंटाइज मतलब वोटर को अट्रैक्ट करने के लिए, और ये वायलेटिंग द लॉ जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, although it is not legally binding but election commission of India ने गाइडलाइंस दी हैं कि आपको इलेक्शन में चीज़ें फॉलो करनी है, उसका भी वायलेशन हो रहा है। और जो लोकसभा में एक्सपेंडिचर है वो एक एस्टिमेट के हिसाब से इतना बताया जाता है कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में उससे भी ज़्यादा है। बेसिकली एक लिमिट सेट की गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, 40 लाख होंगे एमएलए के इलेक्शन में और 70 लाख होंगे एमपीज के इलेक्शन में, और इस लिमिट को बहुत ज़्यादा क्रॉस किया जाता है। ये लिमिट जब सेट की थी तो इलेक्शन कमीशन ने पॉलिटिकल पार्टीज़ की कंसल्टेशन पे की थी कि मैक्सिमम लिमिट आप क्या सेट करना चाहोगे। तो इससे आप देख सकते हो जो पब्लिक मनी है वो बहुत ज़्यादा स्पेंड की जाती है फ्री बीज के नाम पे कि आपको फ्री वाटर मिलेगा, फ्री इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी, जॉब्स मिलेंगी, लेकिन उसका अल्टीमेट रिजल्ट सिर्फ क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स ही मिलता है। जो नंबर ऑफ एम एल एज और एम पी जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है वो बढ़ते जा रहे हैं। क्यों बढ़ते जा रहे हैं? इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ बेसिकली टिकट्स उनको ही देती हैं जिसके जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और जिसकी फाइनेंशियल कैपेसिटी ज़्यादा होती है। लेकिन एडवांस कंट्रीज़ और जो बेसिकली डेमोक्रेटिक और डेवलप कंट्री में, उनमें इस टाइप का कोई सिस्टम नहीं है कि उनको टिकट बांटी जाए। कैंडिडेट को सेलेक्ट करने के लिए फर्स्ट राउंड प्राइमरी जैसे यूएसए में होता है, फर्स्ट राउंड हुआ, फिर सेकंड राउंड हुआ, और वहाँ की जो प्रोसेस है काफ़ी ओपन है और डेमोक्रेटिक है, इसलिए वहाँ freedom of the speech and expression और पॉलिटिक्स में इतना ज़्यादा क्रिमिनलाइजेशन नहीं है। अब जो कैंडिडेट एक बार इलेक्शन मान लो पैसे के बल पे जीत गया तो विन क्या करेगा? सबसे पहले तो अपने जो पैसा उसने खर्च किया उसको रिकवर करने की कोशिश करेगा और नेक्स्ट इलेक्शन के लिए वो पैसा अकुमुलेट करेगा, और उसी में वो मीडिया मैनेजमेंट करते हैं और मीडिया के थ्रू लोगों को दिखाते हैं कि हमने गुड गवर्नेंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा ला दी है। तो ये हमारा टॉपिक डिस्कशन किया हमने क्रिमिनलाइजेशन ऑफ द पॉलिटिक्स के ऊपर। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक हमारा demographic transition and change in the women's life. अब वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो ये एक अच्छा मौका है हमें देखने के लिए कि जो हमारी डेमोग्राफिक जर्नी है स्टार्टिंग फ्रॉम our independence, उससे हमारे लोगों की ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ा है और स्पेशली वीमेंस की लाइफ कैसी हुई है। इंडिया की पॉपुलेशन आप देखोगे तो 340 मिलियन थी 1947 में और अभी 1.4 बिलियन होगी। और यूएन पॉपुलेशन फंड की रिपोर्ट के हिसाब से हम 2027 में चाइना को भी सरपास कर देंगे। तो बेसिकली इतने सालों में हमने ये देखा कि जो भुखमरी थी वो हमारे देश में कम हुई, क्योंकि ग्रीन रिवोल्यूशन आया, सरकार ने अलग अलग पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट की, गरीबी हटाओ, फ्री राशन, काफ़ी स्कीम्स चलाई गरीबों के लिए, पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव किया, मेडिकल्स के मिरेकल्स जो बेसिकली नई नई इनोवेशन हुई मेडिकल में, उसके कारण लोगों की लाइफ अच्छी होगी। यहाँ पे एग्जांपल दिया कि 1941 में मेल लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो कि छप्पन साल थी और जिसमें सिर्फ 50 परसेंट लड़के ही सर्वाइव करते थे 28 साल तक की उम्र में, लेकिन आज अगर लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखी जाए तो 69 ईयर्स है, जिसमें से 50 परसेंट जो कि 75 ईयर्स तक ज़िंदा रहते हैं। तो बेसिकली जो मोर्टेलिटी में डिक्लाइन हुआ तो पेरेंट्स के लिए कोई सरप्राइज़ नहीं था, क्योंकि पहले क्या होता था कि उनको ज़्यादा बच्चे पैदा करने होते जिसमें से लगता था कि बहुत ही कम सर्वाइव करेंगे। जैसे कि चार बच्चों में से उम्मीद करते थे कि दो तो सर्वाइव करेंगे, और जिससे पॉपुलेशन ग्रोथ एक बार बढ़ती थी लेकिन फिर से घट जाती थी। लेकिन बाद में देखा जाए तो अब उनकी सर्वाइवेबिलिटी ज़्यादा बढ़ गई, तो जिसके कारण हमारी fertility, total fertility rate, total fertility rate basically वो होती है कि एक वीमेन अपनी लाइफ टाइम में कितने बच्चे पैदा करती है, जो 5.7 थी हमारी 1950 में आज़ादी के आसपास, अभी 2.1 हो गई।
ये मतलब बिल्कुल रिप्लेसमेंट रेशियो है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट दिखाया पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में एज वेल एज लोगों की लाइफ्स को बेटर बनाने के लिए। बेसिकली जो स्टेटिक्स दिखाई एक बहुत ही टेक्टोनिक और रिमार्केबल शिफ्ट है कि लोगों की ज़िंदगी ताकि वो लॉन्गर लाइफ स्पेन करें और उनको कम बच्चे पैदा करने पड़ेंगे। और इसका सबसे ज़्यादा असर सिर्फ देखा जा सकता है वीमेन की लाइफ्स के ऊपर, क्योंकि जैसे ही फैमिलीज़ बड़ी होती हैं और उसमें देखा जाए कि बेसिकली इंडियन सोसाइटी में ये हो रहा है कि फैमिली चाहे कितनी बड़ी हो या छोटी हो, उसमें एटलीस्ट वन सन कि एक सन की प्रेफरेंस तो हमेशा रखी जाती है। जब देखा जाए कि जब चार बच्चे होते थे तो चार में से एक बच्चा यानी एक बेटा होने के चांस सिर्फ छः परसेंट थे, लेकिन अब फैमिली का साइज छोटा हो गया तो अब ये चांसेस पच्चीस परसेंट बढ़ गए, क्योंकि हमारे देश के social norms, cultural practice, patriarchy ये सब बाइंडिंग करती हैं कि बेसिकली सन की सन मेटा प्रेफरेंस एक वर्ड है, क्योंकि इन चीज़ों के कारण और फाइनेंशियल सिक्योरिटी कम होने के कारण सन की प्रेफरेंस बहुत ज़्यादा है। आप देखोगे कि women specially old age women या यंग वीमेन वो भी प्रेफर करती है कि उसको एक कम से कम एक बेटा होना चाहिए। एक हमारा सर्वे ह्यूमन डेवलपमेंट सर्वे जिसमें बताया कि पिचासी परसेंट वीमेन उन्होंने खुद रेस्पॉन्ड किया है कि वो अपने बेटे पे रिलाई करते हैं जब उनको बुढ़ापे में उनकी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ग्यारह परसेंट ऐसे हैं जो सिर्फ अपनी डॉटर के ऊपर रिलाई करते हैं। तो जो पेरेंट्स हैं बेसिकली वो खुद चाह रहे हैं कि एक बेटा उनका एटलीस्ट हो, जिसके कारण कुछ प्रैक्टिसेस जो कि कानून के प्रति इलीगल हैं, जैसे पीएनडीटी हमारा एक एक्ट है जो प्री नेटल सेक्स डिटेक्शन वाला है, उसको भी वायलेट करते हुए सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन किए जाते हैं और सिक डॉटर्स को नेगलेक्ट किया जाता है। एक टर्म थी missing girls, basically female foeticide बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था तो उसके ऊपर ये टर्म थी। तो ये चीज़ें वो प्रैक्टिस करती हैं, जैसे कि सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन किया करवाया गया, उसके बाद सिक डॉटर्स को छोड़ा गया बाहर, सिर्फ सिर्फ किस लिए कि बेटा उनको चाहिए क्योंकि उनको बुढ़ापे में उसकी मदद करेगा। इसके कारण क्या हुआ कि जो गर्ल्स हैं पर थाउजेंड बॉय पाँच साल से नीचे वाले जो 96 से लेकर 91 मतलब इनका कम हो गया प्रोपोर्शन रेशियो 1950 से 2019 में। और इससे क्या हुआ बेसिकली जो life course of the women है वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ। ऑल्दो आप देखोगे कि वीमेन का एजुकेशन अटेनमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ा है कि 70 परसेंट जो लड़कियां हैं वो सेकेंडरी एजुकेशन पढ़ रही हैं, लेकिन अर्ली एजु अर्ली मैरिज बेसिकली मतलब शादी कम एज में करना और चाइल्ड बियरिंग की उनको ही टेक केयर करना बच्चा को, वो बहुत ही प्री डोमिनेंट फोर्सेज रहे इंडिया की वीमेन, इंडियन वीमेन की लाइफ में। आप देखोगे कि जो 1940 में था वीमेन बेसिकली देखा जाए तो 24 साल की जो वीमेन है, उसकी शादी होती है फॉर एग्जांपल और उसमें कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं आया, क्योंकि उस टाइम फॉर एग्जांपल 22 साल की वीमेन को शादी करना पड़ता था 1980s में सिर्फ़ 24 साल को, अभी 2023 में मैक्सिमम हो गया होगा 26 साल मतलब इतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं देखा जा रहा, अभी भी अर्ली मैरिज की जाती वीमेन की। और उसमें बेसिकली क्या होता है कि होना क्या था कि जब अर्ली मदरहुड जब हुआ तो उसके बाद क्या कि उनकी फर्टिलिटी रेट कम हुई। जैसे कि मैंने बताया कि टोटल फर्टिलिटी 2.1 परसेंट होगी तो इससे होना ये था कि वीमेन का लेबर फोर पार्टिसिपेशन में ज़्यादा होना था। अभी हमारा labour force participation rate women का 25 परसेंट के आसपास है। लेकिन हुआ क्या कि जो उनका एक क्रूशियल टाइम था, उसको चाइल्ड केयरिंग में यूटिलाइज़ किया गया और उसकी स्किल इम्प्रूव नहीं हुई। अदरवाइज़ उसको एक स्किल्ड जॉब मिलनी थी, लेकिन उसको फिर से वो अनस्किल्ड वर्क ओपन हुआ, क्योंकि जो विंडो थी उसको एक स्पेसिफिक स्किल्स एक्वायर करने की, वो वहाँ पे मिस हो गई। क्योंकि डेमोग्राफिक शिफ्ट जो था बेसिकली वीमेन की लाइफ को ओल्डर एज पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि नॉर्मली एक नॉर्म्स है कि वीमेन की एज कम होनी चाहिए in comparison of man at the time of the marriage. तो वीमेन की सर्वाइवल रेट ज़्यादा है कि वो लंबे सालों तक जिएगी कंपेरिजन ऑफ़ मैन, तो वो विडो होने के चांस ज़्यादा हैं। और 2011 के सेंसस के हिसाब से डाटा भी दिया गया कि 18 परसेंट आदमी हैं जो कि विडोड हैं और 55 परसेंट वीमेन है जो विडोड है, मतलब वीमेन के विडो के चांसेस ज़्यादा हैं। तो जैसे ही विडो वीमेन होगी तो उसकी डिपेंडेंस अपने बेटे पे ज़्यादा बढ़ जाएगी और उसी से एक विशेष साइकिल बन जाएगा कि सन की प्रेफरेंस ज़्यादा और विशेष साइकिल एक अपने आप में फुल सर्कल बन जाता है कि सन की प्रेफरेंस ज़्यादा होगी, फिर सन पे ज़्यादा किया जाएगा, सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन होगा, फीमेल फीटिसाइड होगी और अल्टीमेट फोकस उस पर ही किया जाएगा कि इस घर में एक बेटा होना चाहिए। अब जो जेंडर डिविडेंट है, बेसिकली जेंडर डिविडेंट क्या है कि वीमेन का प्रोपोर्शन इंडिया की पॉपुलेशन में ऑलमोस्ट बराबर है, उसको कैसे हार्नेस किया जाए, क्योंकि आप देखो कि पेट्रियार्कल नॉर्म्स हैं, जो कल्चर है, सोशल प्रैक्टिसेस हैं, इसको बदलने में तो बहुत लंबा टाइम लगेगा। तब तक हमें वीमेन के एम्प्लॉयमेंट पे और उसको फाइनेंशियल एसेट दी जाए ताकि उसकी रिलायंस बेटे पे कम हो जाए। और जो विशेष साइकिल है जो जेंडर डिसएडवांटेज का होता क्या है इसमें, बेसिकली अगर सन बेटा प्रेफरेंस होगा कि सन को ज़्यादा प्रेफरेंस होगी तो लड़की की केयर कम की जाएगी, लड़की की केयर कम होगी तो उसकी अर्ली मैरिज होगी, अर्ली मैरिज होगी तो उसके हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ेगा, हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो फिर उसकी एजुकेशन ठीक से नहीं दे पाएगी अपने बेटे को, और उस विशेष साइकिल के कारण वीमेन एक पॉवर्टी के ट्रैप में फंस जाती है और चाइल्डहुड से लेकर ओल्ड एज तक वो बेसिकली इन चीज़ों को सफ़र करती रहती है। बाकी ईस्ट एशियन कंट्रीज़ का कुछ एग्जाम्पल दिया कि जहाँ पे डेमोग्राफिक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ ट्रांसफॉर्मेशन हुआ तो वहाँ पे बेसिकली उन्होंने मैरिज का भी एज बढ़ाया, चाइल्ड बियरिंग भी इक्वल की गई, मैन भी टेक केयर करेगा, वीमेन भी। अर्ली मैरिज और चाइल्ड बियरिंग वाला कंसेप्ट को थोड़ा सा हटाने की कोशिश की, लेकिन इंडिया की वीमेंस की लाइफ में ये दोनों चीज़ें अभी पूरी तरह तक हटी नहीं है।
तो बेसिकली प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी वही है कि चाइल्ड केयर जो एक्सेसिबिलिटी है उसको बढ़ाया जाए, मतलब जहाँ भी वीमेन काम कर रही है उसके चाइल्ड केयर की फैसिलिटी जितनी ज़्यादा होंगी उससे उसकी डेवलपमेंट ज़्यादा होगा। ये एक लो हैंगिंग फ्रूट है, मतलब जो कि आसानी से अचीवेबल है कि जहाँ भी वीमेन काम करे वहाँ पे क्रेचे फैसिलिटी, क्रेचे फैसिलिटी होती है कि उसको टेक केयर कर सके, उसको एक एक्सेप्टेबल नॉर्म्स बनाना पड़ेगा। जैसे कि एम जी नरेगा का नाम आपने सुना होगा। एम जी नरेगा बेसिकली क्या है कि हंड्रेड डेज़ का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है अनस्किल्ड वर्क में। तो ये physical infrastructure for example ponds बनाने हैं, या कोई गांव में तालाब बनाना है, या कोई फार्म हाउस टाइप में सेटअप करने हैं, या जो भी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें इनको यूटिलाइज किया जाता है। राइटर ये कहना चाह रहा है कि उनको फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में भी यूटिलाइज किया जाए, स्पेशली जो क्रेचे फैसिलिटी है जहाँ पे वीमेन अपने बच्चे की टेक केयर कर सकती है, उसको बाकी न्यूट्रिशन का ध्यान दिया जाए। तो बेसिकली इसको इस पर फोकस करने की ज़रूरत है। वो self help group, self help group क्या होते हैं? ये basically group of the people specially women होती हैं जो इकट्ठी होती हैं और कलेक्टिवली पुल द मनी और एक दूसरे को असिस्ट करते हैं फाइनेंशियली और बाकी चीज़ों में। जैसे कुदुमश्री मॉडल है केरला का, एपी मॉडल है आंध्र प्रदेश का। ये सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं जो कि वीमेन के एम्पावरमेंट में बहुत ज़्यादा काम करते हैं। तो यहाँ पे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप उनका रोल ये हो सकता है कि वो भी अपने नेबरहुड में या चाइल्ड केयर सेंटर रूरल में, अर्बन में, जहाँ भी वीमेन काम कर रही वहाँ पे चीज़ें सेटअप की जाएँ ताकि वीमेन का एम्पावरमेंट कंटिन्यूस प्रोसेस रहे। और डेमोग्राफिक डिविडेंड, डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है कि जहाँ पे हमारे पास विंडो होती है कि यूथ जो कि पंद्रह साल से पचास साल तक के यूथ ज़्यादा होते हैं in comparison of the children और एल्डर पीपल। तो जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड उसको हम तब तक हार्नेस नहीं कर सकते जब तक जेंडर डिविडेंड, मतलब जो कि वीमेन और मैन को दोनों को बराबर चीज़ें न दी जाए, दोनों का एम्पावरमेंट एक साथ ना हो। और स्पेशली चाइल्ड केयर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उस कंसेप्ट को अगर कोर में लिया जाएगा तो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड को हम अचीव कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का discussion. Thank you, thank you for watching.